तो गाइज अगर आप फर्स्ट टाइम Online Shopping करते हैं जैकेट हुडी स्वेटर की, तो वहां पे सबसे बड़ी कंफ्यूजन होती है साइज को लेकर कि हम कौन सा साइज ऑर्डर करें जो कि हमारे लिए परफेक्ट हो, यानी कि एक बार में ही हमारा जो प्रोडक्ट है हमारे घर पे सही आ जाए, हमें बार बार रिटर्न ना करना पड़े साइज की गलती की वजह से। तो इसलिए आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको खुद को मेजर करना है और अपने लिए जो परफेक्ट साइज है उसे कैसे सिलेक्ट करना है। तो चलते हैं, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मेजरमेंट की। तो मेजरमेंट के लिए आपको एक चीज की जरूरत पड़ेगी जो कि है एक MEASURING TAPE. और ये MEASURING TAPE आपको कुछ ऐसी देखने के अंदर मिल जाती है और ये आपको ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों ही जगह मिल जाएगी। लेकिन अगर आपके पास ऐसी MEASURING TAPE नहीं है या आप बाय नहीं करना चाहते तो मैंने एक वीडियो अलग से बनाई थी जिसके अंदर मैंने नॉर्मली जो हम बेल्ट पहनते हैं मैंने उसका यूज करके अपनी जो मेजरमेंट है वो उसके अंदर करके दिखाई थी। तो अगर आप चाहते तो वो वीडियो भी जाके देख सकते हैं। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं MEASURING TAPE की। तो ये आपको कुछ ऐसी मिल जाती है, यहाँ पे एक साइड आपको इंचेस मिल जाते हैं और दूसरी साइड आपको सेंटीमीटर मिलते हैं। और एक बात और है, जब भी आप मेजरमेंट करें तो आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि आपको किसी भी तरह की लेयरिंग वगैरह नहीं करनी है। यानी कि अगर आपने शर्ट पहनी है, जैकेट पहनी है तो आप उसे मतलब उतार दीजिए, क्योंकि उसकी वजह से आपकी जो मेजरमेंट है वो खराब हो सकती है। तो ये आ चुकी है हमारी MEASURING TAPE और यहाँ पे आपको वन इंच लिखा मिल जाता है जहां से हमें मेजरिंग स्टार्ट करनी है। तो अब हम क्या करते हैं, अपनी चेस्ट का फुलेस्ट पार्ट लेंगे और उसके ऊपर से अपनी पूरी MEASURING TAPE को लेके जाएंगे और यहाँ पे इसे ऐसे कनेक्ट कर लेंगे। और अगर हम बैक साइड की बात करें तो आपको कुछ ऐसा लुक देखने को मिलेगा, यानी कि आपको सेम ऐसे ही मेजरमेंट करनी है जिससे कि आपकी जो मेजरमेंट है वो बिल्कुल करेक्ट आएगी। उसके बाद अगर हम बात करें मेजरमेंट की तो ये आ चुके हैं इकतालीस इंच। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो जो हमारी MEASUREMENT TAPE है भाई वो मूव नहीं हो रही है। तो हमें क्या करना है, एक से दो फिंगर का गैप रखना है, जो कि मैं हर वीडियो के अंदर बोलता हूं। तो यहाँ पे हम एक से दो फिंगर का गैप जब रखेंगे तो जो हमारी मेजरमेंट है वो हो गई है बयालीस इंच, जो कि आप देख सकते हैं। तो ऐसे ही आपको मेजरमेंट कर लेनी है, चाहे आप रोप से करें, बेल्ट से करें, जो कि मैंने वीडियो के अंदर दिखाया, आपको सेम ऐसा ही रिजल्ट मिलने वाला है। तो भाई मेजरमेंट तो हमने कर लिया, लेकिन अब बात आती है कि हमें जो साइज है वो कैसे सिलेक्ट करना है, क्योंकि सबसे ज्यादा कंफ्यूजन हर किसी को वहीं पर आती है। तो मैं आपको एक या दो पॉइंट पहले ही बताना चाहूंगा जो कि मैं फॉलो करता हूं और मैं चाहूंगा कि आप भी एक बार इनका ध्यान रखें। तो देखो, जब भी मैं जैकेट वगैरह मंगाता हूं तो मैं एक साइज अप मंगाता हूं, यानी कि एक साइज बड़ा मंगाता हूं। जैसे कि मेरी मेजरमेंट आई थी बयालीस, तो मैं क्या करूंगा चौवालीस मैं बाय करूंगा। इसके पीछे रीजन क्या है कि भाई जो हमारी जैकेट है ना वो बिल्कुल फिटेड ना आए, तो मैं इसलिए मैं एक साइज हमेशा ही बड़ा मंगाता हूं, चाहे जैकेट हो, हुडी हो, स्वेटर हो। तो ये तो था हमारे हेल्थी भाइयों के लिए। लेकिन अगर आप भाई स्लिम है, पतले हैं, तो आपको क्या करना है, हमने अपनी मेजरमेंट के टाइम पे एक से दो फिंगर का गैप रखा था, तो आपको सेम इतना ही करना है। और जो भी मेजरमेंट पे आपकी जो जैकेट वगैरह मिलती है तो वो आप बाय कर सकते हैं, यानी कि आपको सेम यही रूल फॉलो करना है और आपका भाई जो भी विंटर क्लोथ्स है ना वो आपको बिल्कुल परफेक्ट आएंगे, ये मैं गारंटी लेता हूं। तो अब मैं आपको बताता हूं कि साइज चार्ट में से सिलेक्ट कैसे करना है अपने साइज को। तो यहां पे सबसे पहले हम Flipkart ऐप को ओपन कर लेते हैं और यहां पे हम लिखेंगे विंटर क्लोथ। उसके बाद यहाँ पे एक रैंडम ब्रांड है कोई कोटी करके, तो हम इसे ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे जब हम साइज चार्ट के अंदर जाएंगे तो आपको ये सारे साइज देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो जो चेस्ट है वो आपको मिलती है अड़तीस, चालीस, बयालीस, यानी कि आपको ऐसे मिलती है और साइजेस उसके आगे आपको लिखे हुए मिल जाते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमारी मेजरमेंट आई थी वो आई थी बयालीस, तो यहाँ पे हम चौवालीस को सिलेक्ट कर लेंगे, जो कि मैंने अभी बताया आपको एक साइज हमेशा बड़ा मंगाना चाहिए। तो यहाँ पे जो चौवालीस है ये मेरे लिए परफेक्ट होने वाला है, यानी कि जब भी मैं मंगाऊंगा तो भाई ये मेरे बिल्कुल सही आएगा। तो यहाँ पे जो हमारी Flipkart ऐप है इसके ऊपर एक और ब्रांड है जो कि है मेट्रोनोट का, इसका जो साइज चार्ट है वो भी आपको डिफरेंट मिलता है, यानी कि यहाँ पे आपको सारे ओड नंबर मिलते हैं जैसे कि 39, 41, 43। तो इसके अंदर भी आप सेम ही रूल फॉलो करना है, यानी कि अगर आपकी जो चेस्ट है 42 है तो हमने 44 सेलेक्ट किया था तो यहाँ पे हम 45 कर लेंगे सिलेक्ट, क्योंकि ये हमारे हिसाब से सही है। लेकिन अगर 43 सिलेक्ट करेंगे तो हमको बिल्कुल फिट आने वाला है, तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। तो मैं तो यहाँ पे 45 जो साइज है वो सिलेक्ट करूंगा, लेकिन अगर आप स्लिम है तो आप 43 भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये तो थी हमारी Flipkart ऐप, लेकिन अब मैं आपको दिखाता हूं मिंत्रा ऐप पे आपको कैसे साइज सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे हम मिंत्रा ऐप को ओपन करेंगे, उसके बाद विंटर क्लोथ्स पे जाएंगे, यहाँ पे HRX ब्रांड की आपको जैकेट मिल जाती है, तो हम इसे एक बार ओपन कर लेते हैं। तो जब हम इसके साइज चार्ट के अंदर जाएंगे तो आपको सेम वही साइज चार्ट मिलता है 41, 43, 45 जो कि हमारी चेस्ट है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे 45 को सिलेक्ट कर लेंगे जो कि एल हमारा साइज है। तो अगर यहाँ पे 44 साइज होता है जो कि हमने अभी आपको बताया है तो भाई हम वो सिलेक्ट कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पे 44 नहीं है तो भाई हमारा जो 45 है उसे हम सिलेक्ट कर लेंगे और ये हमारे लिए परफेक्ट होने वाला है। तो अगर आप इसलिए में तो आपको क्या करना है कि अपना जो सेम साइज मेजरमेंट के टाइम पे आया था आपको वही बाय करना है। जैसे कि हमने एक से दो फिंगर का गैप रखा था और उसके बाद जो हमारा साइज आया था तो हम वही सिलेक्ट कर लेंगे। और जो सारे ब्रांड होते हैं इनके जो साइज चार्ट है उनके अंदर आपको थोड़ा थोड़ा जो डिफरेंस है वो देखने को मिल जाता है। जैसे कि किसी के अंदर आपको मिल जाएगा 29.5, 23.5, यानी कि पॉइंट्स के अंदर दिया होता है, तो उसके अंदर भी आपको कंफ्यूज होना नहीं है। आपको बस जो भी आपका साइज है उससे एक साइज छोड़ के मंगा लीजिए, वो आपके लिए बेस्ट होगा। और इसी तरह आप अपना साइज सेलेक्ट कर सकते हैं। जब भी आप जैकेट, हुडी, स्वेटर कुछ भी बाय कर रहे हो ऑनलाइन तो भाई आपको सेम यही प्रोसेस करना है और आपका जो साइज है वो बिल्कुल परफेक्ट आएगा। तो गाइस बस आज की वीडियो के अंदर इतना था, तो होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी और ये आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, वहां पे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अगर आपको किसी भी तरह की क्वेरीज वगैरह है तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूले, मैं आपकी हेल्प करने की कोशिश करूंगा।